अर्नकुत तो दिरीराज महोत सब है, तो हमारे गवर्य वैस्नों के लिए ये विसेश ये विसेश ये विसेश है, क्योंकि हमारे इतने दोस्वाइब भर्गोवे हैं, सबके सब दिरीराज की चर्णा में सबके सब प्राठना किया है, निजा लिकट लिवास कर देनी जोवर दो भी आए ग्रिराज गुवर्गन है, आप ठिपाव बेसे अपना चर्णा में सब्रे शर्वन कर देते जिसे गिरिराज गुवर्गन कैसे प्रकट हुए है, अधि गिरिराज गुवर्गन इतने तरह तरह से ये सेवा करते हैं, च्योंड़ विश्वनार चक्रमिता पूं थेते हैं क्रिश्ण ने की जो घृराज भुबर्ण सुझा की फ्रागंगी घृराज भारन की उन्हें कियों किया यह लिगारी किया रहस्य हो तो विस्वनाच इखे उठाबर उसको पीछे पहला करने बताते हैं हमें वह देवाब देवियों को अभी स्वाशना नहीं करने चाहिए हमरे एकल लिष्ट होगे कि अगर जुवली खेलाना में इसको पास्म जुवली दिलाओ वर्दन को पास्में क्योंकि उन्हें का नाम सर्व अभिष्ठा रदा है आज मांबर राम पुझा का प्रारव क्यों करवाए और इंद्र पुझा उन्हें क्यों बंदरवा दिया तो जैसे उन्हें बोले कि नहीं तो देवी को क्या बले तुम जाकर के जब्द चोटी वेरियों उतमें जन्म ग्राण करना बर्जड़त में तुमारी नाम परी प्रसंद आए जड़ पुझा करते हैं दुनिया में इंद्र पुझा करते हैं इंद्र पुझा होते हैं यह अच्छी बात रता है उज़े करिश्म यह नहीं चाहते हैं मेरे जो ब्रजवास किसके हैं वर जबाशन मेरे हैं इसकोई मारे वाए कोई बंदू इस सब्सक्राइब करिवां सब्सक्राइब किसले जो बत्ति मेरे सर्ण ना है उनको और किसमी सार्णा में नहीं चाहिए हैं इधर उदर को भटकनी नहीं चाहिए एकन रिष्ट होपर के वर मेरी पुजा करना तो इसले कहते क्रिष्णा मद मद भक्त भगो माम जाजी माम नमस को के रख पुजा करना तो मेरी जिंतर करना प्रणा मेरा अब करुं मेरी आपद्शा को करते इंद्र पुजा करें पुजा करते हैं कि इसको पुजा करें इन के पुजा करें सब्के सब्था पाई पाई डाश कातें कहां से इन इसे अधार सब्सक्राइब दुबड़ां कर न अभी ऋबेंगे इन लोग दिल्च हो भुज़ा निंदकी में किुज़ांता मेदुले ब्रेजर उप्त Liberal nei?". एक वे स्पह्तों हैं कि इंद्र चंड्र रच प्रफ्टि सब्सक्रांग को ब्रेजर निया हैं ? और ये इंद्रत हैं तुम लोगी इंद्रत पुझा करें इसलिए फिजा करो बाहती जिर्द्राज सब कुछ करने वाले स्री सिर्द्राज गोगर अचान कि पुझा पुष्टरा कार्म बताए अभी इंद्रक हो गया अभी मान क्या अगर मैं बारिश नहीं हो गास नहीं गास तो गईया कहां से घास खाएंगे घास नहीं कहां के तो दूध कहां से देंगे अलिए गौला का वो कोंका तूध ही इनकी मुल आ रहे हैं ब्रज्वास जाते हैं गोड़ी जर्व नहीं हमाँ इस पर इन्दर का विवान ही, मैं शुर्व पर आ जा हूँ और ये ब्रजिवासी को और ये सब के सब मेरे प्रजाने में बारिज नहीं कर दो कर दो कर दो कि नास्ते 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 कृष्णा आते मेरे अच्छो लान जो बड़ा वह ना थी तर्माटर सवा करें लाँ राजा वह था इस चीजिन की सबसे सब करता हूं लेजिए इंद्र क्या सोच रहा है इंद्राजा इंद्राजा इसकी सार्मान जो मान इसको तोड़ना पड़ी राइए इसलिए इंद्रपुजा को ब्रद्ध दरवाया और तीसरा जोकार में है कृष्णा अभी चाह रहे थे यह ब्रद्धस ब्रद्ध करना सब्सस्क्राइब अब इस सब्सक्राइब वरसाइगा जब में इते परवल्ग है सारे ब्रजिवासी इसकी मिच्छे जब आस्रें करें जिन ब्रजिभोपियों से मिलना बड़ा सब्सक्राइब करें और नहीं चाहने पर भी जैसे वर सामने साथ साथ दिनकर रहे और स्वश्चा दरूत में संब्सक्राइब करें तो कहां जाए और पर नहीं चाहने कर भी इनकर साथ में में बिली सकता हूं इसलिए जब कृष्णा गरीराज भर्दार ना किया इंद्रवारि से और कृष्णाजरी गरीराज गोबर्दार को इनने उठा लिए और शारी परजवाद इसकी नीचे आघे और राधारानी जब सामने आए कालगे राधारानी को देखते ही चिम्शन तो आखिसो पौने लगे कि पता नहीं हो जाए हैं भूग नहीं लग जाए और जितने सखालों को सब्सक्राइब पेगा लिया कि अलीशने कि'那么 सखना बीर कर लें सब्सक्राइब só कि पेर नहीं इठका और पर किश्मmban तो जर्ज़ेनिये नीचे का कि इनOneiki सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब बताएब रोना सब्सक्राइब दूत इतन Crispy तो ही दाना करने को तो एक रहाना करें लेगे दाना करने दाने के लिए तो नहीं इसे दाने करने को लिए कल गभी दों करते हैं बलस्स इक तत्रव मेरे को तरप देख रहें हुआ है हमएक देख मेर अघर में मेरे अजसु अधरी तो कृण रहा कि अधंड भीमेरे इंदू के आहि और Chinese. आशन साफ में मेरे अजसरता प्रव्या थे तुम्हर कम जल देख वि Pardon कुल लग रहे हैं। इसलिए कृष्णा को रास करना नहीं, अजी रास नहीं तो अकले करी नहीं सकते हैं, ये ब्रजी भोपियों के भगर रास नहीं कर सकते हैं। इसलिए कृष्णा को सोच रहे हैं। अभी जब तर ब्रजी भोपियों के आकाद सर्नात नहीं करें। नहीं करें। खुरास कैसे करें। इसलिए उन्हें इसलिए दो लिलाकी हैं। एक प्तालिय के सर्क उपर उसने निखते हैं। पंडिक करते हैं। बड़े-बड़े कलागार देखे होगी। तो रसी को उपर कोई नास्ते होगी। कोई सर्क उपर में कलसी लेकर नास्ते होगी। कोई तलवार वोपर में कोई गिलास या वोपर में। लेकिन कभी देखे हो इसने सर्क उपर किसे निखते किया थे मिलागे। तो इसने कलाकारों में सर्क वसर्श्ष्ट कलाकार हूँ। इसने जब गोप्यों ने यह चीज को देखा उप लग्वारी। इसे कलागार जो साथ के सर्पपण नित्ते करें फिर उने इसको देखकर कि इतने इतने प्रजी गुपितेश मन प्राण चितो निती इतनी को क्रिश्न को जटना में देखे बलकाव क्रिश्न का प्लाग्वा बने गया है इसलिए इनका नाम है गोवर्धन ना मतलब होता है इंद्रिया बढ़ाए वाद प्रिश्न की इंद्रियों को जो सिवा करें इसलिए इनका नाम गिर्दा गोवर्धन है तरह से हम सभर्ष्ण करने से हर तरह से इस्ट्रिश्मे को उनने कि हर तरह से उने सवा की है उनकी बैठने के रिचा ने देते ही और जो को पूल देते ही जो कि घोपिया फूल की माला बना कर शुनकी जला में देते हैं और कृष्ण का चनर धूप दीव नईवत जैसे देते हैं अलीए गिरीरा देते हैं सबकुछ घिद्वा पंचा मृत जैसे हुआं सुन रहे था ना पंचा मृत कैसे वहां पर सबके सब घिद्वान हैं गया कैसी धास खाकर दूद देते हैं दूद से दही फेर्ट में भी बनता हैं मद्वत चता रहे की जूदा कि सबके सब घिरीराज बर्धन करिश्ण के लिए हर तरह से सवा करते हैं जो प्रिष्ण की इंद्रियों को बर्धन करता हैं जो सवा करते हैं यह कौन है इसे घिरीराज बर्धन घिरीराज की सवा करते हैं इसलिए हम सबर सर्वर कर लेते हरिदास बबर्धन को इसलिए जितने हरिदासों में सर भस्रश्ट जो हरिदास को ने विए प्रिष्ण करता है जो भबर्धन की अनंत तका है गिर्जाज वबादी अनंत असे खाल गरिदाज थी अवी संजेश वोगी अभी गरिदाज की महिमाथ खुर्बार्वार्निस्टी संजेश वोगी वकत पतायें लिपने संजेश वोगी गुलब अगुज़ नहीं गुर्वेजुद्चंडराय राधिकाय कदाल्य। क्रिष्णाय क्रिष्ण भक्ताय तदबब्ताय नमोना। नमों विश्णुपादाय शीरु प्रवनाथ प्रिष्णाय भूतने। शीमते भक्ति विदांच नालाय गुस्वामी इदिनाम। वान्चार पन्पतर उभ्यस्य क्रपा सिंदू धैर चार पतितागान पावनें जो वैश्णर उधिनो नमो नमा जैरूप सनातन भट्रगुना श्रीजी उगोफान भट्दाश्न गुना देश्चेगो साइट करिक्रन वंदर जहा है ते जिनना अश्विष्ट पुरन आज्यान अम्मित भुजो पनकावदातों संकितने कपितरों कमलायाताख्षों विश्वं भरो दिजवरो जिवधर्म पादों बंदे विरत्त्रिय गलो करणा दतावर्ण एक रिष्ण करणा सिंदो दीन बंदो जगर्पते गोपेश गोपिका कांदो शिलागरा कांद नमस्तुते तब कांचर गोवरांगीरां घिर्णिन्दा वनेश्वरी ब्रिष्भान सुते देवी प्रणमामी परिप्रियरी गोवर्धन जयती शहिल पुलाद जाजो योपोपिका गुरूधितो हरितास वर्दे कृष्णे नशक्रम अभधन प्रितार्थितो या सताहम सकर्पर्म कले नमस्तुत श्री कृष्णा चैतन्या प्रभू निक्त्यानंदा श्री अज्वेत गताथन श्रीवासादी श्री गौदर प्रिंदा आधर अपने परामु आधयत गुरू पात पार्ण मिश्नुपाद शिशिमत रखती विदानत शिन लारण भॉस्तामी महारा जिंके शरी चरण कागलों में अनल्थ गोटी दन्दर पढ़ां क्या है बच्षी के शुर्वा पहला थाने बचाने तादनांतर नित्ते लाविदेश्ट अनिश्मुपाद रश्वत रश्वत शी शीमत शीला भक्ति विज्ञान राथी के श्री चर्णा मेरा नंथ खोटी दंदर श्वनाम अज एक बड़ा विशेश जिवस है हम लोग प्राते काल से ही श्री गिर्राज गोवर्जन की अशेश महिमा का कुछ अंच हम लोग श्रमट कर दाएगा है आज का दिन श्री गुरु पात्तन की अत्यंत मधुर्श मिलतियों से परिभून है गुरु महाराजी बड़े विशेश जिवसार के साथ में गिर्राज जी के पर गिर्राज जी के तलह दी है जहां उन्होंने श्री गुरु प्रगुनाजी के आजबत करें श्री प्रगुनाजी का दो सरण करते हुए अपनी सुगंधीर भजर लीला प्रकाशिट की थी उसे शी गिर्णारी गुर्या मज मैं गुरु महाराज जी बड़े ही दिशेश उकसार के साथ बड़े ही भविना उपायों से सबी वक्तों पूत्यां को उक्ति देते हों गुरु महाराजी पूस्जव को मनाय करते हुए और हजार हजार मतलों बहुत प्रकार की इड़ाराफ और ख़ेज़ शेवा के उफ्देश्च प्रण्धन कारगान उफ्द्हुंका के बहुत प्रकार के विएंजन मानते और गुरु माहरक जी के अध्यक्ष्टा में उन्सफ बेंजनों को श्री इंड़ाराफ से समझ्ज़ क गुरु महाराजी का विचार गैसिश के तो एक अत्यल्त ब्रहद ब्रिप्ष के समान है मैं बस उसमें से कुछ एक पल्लव चैन करके गंगा जब से गंगा भूजा करने के समान उनकी स्मिर्थी कुछ करने की किस्का करेगा विचेश करके शी गिर्दाजी का जो प्रसंद है जदिती बड़ा बिस्कृत प्रसंद है और शी चक्रवर्थी पाथ की ठीका उन्हें बहुत कुछ रहस से भरा हुआ है श्री सनातर गुष्वामी पाजी की ठीका अवेश्टन तोष्णिक टैजी में भी बहुन कुछ जिसे नीला के जिशे में व्यक्तुन हुआ है कि इन तुक्यों की जड़ ज़ब करना लिख सदैर भी परमार्थी पिशे में बादा होता है इसलिए सब कुछ कहना पढ़ी है मैं दो एक कुछ बाद बताने में के इस्टा करूँगा इस परसंग को तो हम दोगो ने प्राय साधार भाशा में रहे तो मोटा मोटा कुछ कुछ सुन रखा है जड़ प्रभुजी उनके साथ में है रशी चक्रवर्ती पाद कहते हैं बलदेव प्रहुजी तो शेष के रूप में अनंत मूर्वी धारण करके अनंत ब्रह्मान्डों को अपने असंग के फणों में से एक फण पर सर्सों के भाने की भाति उठाते हैं वो साक्षाथ बंदेव प्रहुजी बिद्देमाने उन्होंने क्रिश्न को क्यों उठाने दिया गृदाज गोवर्धन बंदेव तो सब सबेश्न की सेवा करने के ल अनुदेव परीश्न का और में फ्रिष्न क नहीं करने दिया जैदी परिश्न नहीं होता तो जैसोदा में या क्यों को माइकति धिरात सक्ते जदी परिश्रम नहीं होता तो क्यों जो शोदा मरिया उनके अंग्रों को सहला की कि मेरे लाला को कश्ट हो रहा है तो नीलागत बैचित्री से इसको परिश्रम कहा जाए तो शी चक्रवर्दी पात कहते हैं क्यों इतना परिश्रम करने दिया बंदे प्रभुजिमा साक्षा तो शी चक्रवर्दी पात की जो पिशेश भाषा शेली है वो यह है कि वो पहले तो प्रश्र उठाते हैं क्योंकि हमारे मंद में तो ऐसे प्रश्रम जागरत नहीं हो और उसके प्रश्रम लोग कर देते हैं इसलिए उनका भाषा वैशिष्ट है बड़ा ही सहज जरद, प्रश्रम उठाते हों उत्तर देते हैं तो शी चक्रवर्दी प्राद उत्तर दे रहे हैं कि शी बंदे प्रहु ने क्यों नहीं उठाये तो वो कहते हैं क्रिष्ण के मन का संकल्व था कि मैं स्वें इंद्र का जो यग्य है उसको भंद करूँगा और गिरिदाजी तर्फ पूरण करने दिया और विशेश करके कृष्ण बरजगोपियों के सामने अपने पौरुष को परदर्शित करना जाते थे इसने बंदे पर उन्हें क्या किया उन्होंने ये सेवा कृष्ण से नहीं उन्होंने कृष्ण को धालिए तो ऐसे बड़े सुन्दर इस परसंद को हमने सुना भी है कुछ-कुछ गुरुपाद पर्म को मुखसे तो पर्तेक बर्शी हम दोख श्रवन करते थे पिछेश कर ये घिरिराज गोवर्धन की मनीवा क्या है इसको शिलब रहुपाद मक्ति सिद्धन सरस्वती गोष्वामित पातुन जी के विचार आलोग में हम लोग कुछ जाने कुछ समझें शिलब रहुपाद जी कहते हैं कि श्रीमन चैतन्य महाप्रहुजी ने जद्धी कृष्ण में भी अपनी लीदा के माध्यम से ये घिरिराज घरण और गिरिराज जी की परहटी में जो सब कृष्ण में लीलाई की है उनके माध परहुजी के अनुगष्णी रूप रहुनाद गुस्वामियात इत्याजी ने गिरिराज गोवर्धन जी का जो वैशिष्ट जगत में परकाशित किया विशेश का रूपालब साद्वों के लिए जो वैशिष्ट परकाशित किया उसकी तुलना नहीं ब्रजमंदल भाम का परहुत तो नहीं को नहीं होता है शिला प्रहुंपाग करते हैं और दीराज गोवे नाधा कुलते बास होगाै करते हैं यहीं को नहीं नीकल दिमात्र से qainho नहीं कर दाए कि में आफ़ जा दालाओ जा दमायगा आपुल व्याकुल प्राफना हिर्दा से स्वते ही प्रकाशित होने लगी देखने मात्र से ही इर्दाज गुबर्धन जी को ऐसी अवस्ता हो जाए आज बड़ा विशेश दिन है शीरा प्रभुपाग जी कहते हैं बड़ा विशेश दिन है तो शी चेतन महाप्रवजी जब पहुंचें एक शिला क्वालिंदन करके बड़ा उम्हें करंदन किया उन्मत हो गए अपनी कृष्ण दिला को स्मरन करके और शीक गिर्दाज जी की सेवाओं को स्मरन करके बड़े उन्मत हो गए उसके पसटाथ श्रीमन महाप्रुजिने श्री हरीदेव जी के मंदिर में लापक्तिल विश्राम किया और वो मनी मन बिचार करने लगे क्या विचार करने लगे सब्सक्राइब दर्शन क्या में फाइवा सब्सक्राइब पर नहीं चड़ूगा तो माधवेंट पूरी पाजी के जो स्थापित प्रकाशिक जो गोपाल जी उनका दर्शन करने के लिए पधारिक महाप्रोजी ने उनको जब अपनी यात्रा प्रारण करने के महाप्रोजी ने उनको पुदेश दिया शीद्र ऐसी होताना रही हो चिल्काल गोवर धने नाज़ि करना और क्या करना शाधान गोवर धन के उप पर नहीं चड़ना घॉपालका महापरोजी महापरोजी ने बतलाया roughly बक्रती हमारी होने चाहिए महापरोजी के वक्त बहट है श्री शंक्रारण्य सरस्वती जी वो जब ब्रसदान का दर्शन करने आए और लोटे जब महाप्रहुजी के निकट वे तो एक गिरिणाजी की शिला और एक गुंजामाला ये लेकर के गए और महाप्रहुजी को भेट स्वरूप जी तो शिला प्रहुपाजी कहते हैं कि अर्चन करते हैं वो हरिनाम करते समय गिर्राजी की शिला को अपने वक्षस्तर पर रख लेते हैं और और विंगे सब्तिक और उसक्तिराजी को जाता है इसा आरचन महाप्राउजी करते हैं, हमारा कब ऐसा दिना आये लागा, जब हम ऐसा आरचन करेंगे, घर्राज बोगर दल्टी का, मन में कुछ प्राठ्ना को उधित हो, जब इन लीलाओं को सुनेंगे, इनके वैशिष्टे को सुनेंगे, तब कुछ मन में ऐसी प्राठ्ना हो चुकी है, ऐसे भक्तों के मुख से जब हम महीमा सुनेंगे, तब हो सकता है, तब ये संबंद जादरिक हो सकता है, तो श्रीमन महाप्राउजी कैसे गिर्राज जी की सब सेवा पुजा करते हैं, वो ही मुझा माला गोगरधन शिला उनोंने शी रगनार दास गोस्वामी आजुकी दिए, दास गुष्वामी जी तो और भी उनकी भाव की दशारी, गुरुमाराज जी बतला तेगे, कैसे उनकी भाव की दशारी जेख करते हैं, कैसे कैसे प्रैम में आविश्ट हो जातें, घंटों, नीलाओं की संत्यी उनको होती रहती गिर्राज जी, अधिना बहुत कुछ हमारे द्मारा हो गया हुआ भी है इसका विशेश भल है शिरा प्रभुपा जी कहते है बर्ष में एक दिन जगनाजी कौन है पतित पावन है कि तुमका पतित पावन जो गुड़ है वो सरवाधी कौन से दिन प्रकाशित होता है रखियात प्राविदी उस दिन क जहां से जगनाजी को भोगर्पर करेगा जगनाजी वैसी उसकी भावनानुसार श्यकार कर रहे है तो शिनव रुपार केते गिर्राज भोगर्दन जी कौन है सर्व अभिष्ट परदाता प्रूति जो गुण है वो सरवाधी किस दिन प्रकाशित है जब तृष्ण ने गि कि भाँ व विशेष खेपा किनु गौ पॉरिदिमा तो उस भां की शोगा वह दां भी प्रफुल करके ऐसें पुट्ट है अपरे सेवा करके कैसे सेवा करें उन्हों कृष्ण ने परक्रक्शन को पर्टित हो रहा है कि रेंतों वास्त वहां व में के असे करदattering जसोदा मया करिश्ण को चड़ी दिखाती है टारंग भर्सन करती है तरस्रक्रती है करिश्ण को अपने चरहां गोधर अभाती है करिश्र को पकड़कर थे अखाड़िंए उससे कriminal की सेव राधाजी उनका करूच्छन की सेवा कर रहे हैं यह सब विचार है तो इसलिए जिर्राज गोवर्धाजी अपने इश्ट की सेवा करके कृष्ण ने उनको अपने बाम हस्त पर करिश्ट उंगली में धारण कर रखा है और उसी धारण के फल सरूप सब ब्रजवासिदों के कत्रित है कृष्ण को अपना पौरुष परदर्शित करने का अफसर निम रहा है गिर्दाजी कृष्ण की शिंगार्स की निता में उनके स इसलिए बड़ा विशेष दिन आज तो इसलिए प्रभुपार जी कहते है हमारे गुरु मारा जी कह रहे है आज के दिन उनकी करपा बड़े परचोर रूप में बर्शन होती है इसलिए हमको बड़े मन के साथ में ये तो सब भाही अनुष्ठान हुआ इसे अनुष्ठान के साथ में जिदि आंत्रिक भावना जोन जाये तब तो यह रेख्रत ऑफ्यख्षान की आंत्रिक क्रिया में हमको पर्वेश करना होगा, नहीं तो भाही अनुष्थान हमको निगन जाएगा परम्गुर्जी ऐसे बूर बूर बिचार कह रहे हैं बाई अनुष्ठान उनको निगन जाएगा बस सारा दिन उसी में लगे रहे जनवाश्त्मी है राधाश्त्मी है गौर्पुर्णी माई गृदाज पूजा है बाई अनुष्ठान क्या हो शकता है कि उसके भीतर में जो आंत्रिक्ता आ जाए तब चलित्र में व्यवार में वजनसादर में वो सब वस्तुएं परिशेश बात बतना रहे हैं यही हमारी निविष्ठ सेवा है बाणी के दवारा गुरु पार्व करने की कुछ सेवा हो जाए गुरु मारा जी क्या हुद्पूर्व बिचार बतना कभी सुना गुरु मारा जी कहते इनि वस्तू के साथके संग हो जाए कि से भजर भगा से गई वस्तु के संग अवश्य परिलक्षित होगा इसे परिलक्षित होगा श्रीमन चयतर ओड़ी महात्रां import होगा जड़ी समझ आएगी ना तब गुरु महारत जी के चर्म में भी अनुलाग होगा ऐसे विचार एसे विचार कमने करने सुने एसा मन में आए यह उनका विचार वैशिष्ट है श्रीमन महाप्रहुजी दक्षिन महारत की आत्रा करते करते पंडरपुर एक स्थान पर पहुचे महारात की महारत की स्थान उनको महाप्रहुजी ने ह्रिनावस असथान पर महाप्रहुजी उनकी एक व्राहन के साथ मैं भेड़ होई और भेड़ होने पर को ज्यात हुआ कि निकट में श्री गोंगुण सुना च्छा मेरे से उनका दर्शन करने के लिए पहुंचे नहीं तो दूर से देख करके श्रीनाम कर रहे हैं और महाप्रवजी ने उनको दूर से देखकर परनाम किया तो परनाम करने मातर से क्या हो जया महाप्रवजी के इस ब्रदे में प्रेम का उद्वे ऐसा भूटा ऐसा उद्वेलिक हुआ है अश्रू, पुलक, कम, स्वेज, सब अश्टसात्मिक मिटा उपण हो गए स्री माधवेंद्र पुलिपाजी के साथ किसी ना किसी रूप में संबंद है जदी आपका माधवेंद्र पुलिपाजी के साथ संबंद नहीं हो तो ऐसा प्रेम प्रकाशित ही नहीं हो सकता अभी तो को संबंद हुआ नहीं अभी तो महाप्रवजी ना परिचा नहीं दिया कि तो शीरंग पूरी जी कैसे जाने इनका अवश्य मादमेंदर पूरी पाजी के साथ कोई ना कोई संबंद है क्यों बिना उस संबंद के ऐसा प्रेम नहीं दिखनाई दे सकता जाना कि नहीं जाना वस्तों के साथ भी संबंद हुआ ना तो चलित्र में प्रसूटी धोरा मापरोजी ने अपना पलिचे दिया मैं तो श्रीमादमंदर पूरी पाजी के विशेश धेवा पातर श्री इश्वर पूरी पाजी का खरपातर है जद्भी भागवान है कि इसा प्रभाव है किसी ना किसी रूप में दिखला ही देगा अवश्य जब महापरोजी यहां है निर्ते की इतन कर रहें जब निर्ते की शांत हो गया तो ब्रामन महापरोजी के चरंण पकड़कर असन्यासी है चरंण पकड़कर बड़ी बंदरा करते हूं कहते हैं कि आज को मेरा जीवन धन्य हो गया आप जैसी दिव्यमूर्ति के मुझको दर्शन को दिखिते कि इन्त इसने में आपके प्रेम को देकर मैं मन में अनुमान लगा रहा हूं। आप मादलेद्र पूरी पास जी से अवश्य ही संबंदित हो। किसी ना किसी रत्म में कैसे जानी है कैसे जानी है समझना ही तो बात वस्तू के साथ संबन् सुपंध में आंत्रिक संबन्न होआ है उनका आचार विचार वैवार क Bent presumably में कुला है तब विचार करो हमारा अंत्रिक संबन्न हुआ है की नहीं हुआ हमारे सिंगाद करोगोजी की कि पुत्री कुछेऽ शाध क spouses without रुझेशेवक्ट सज्ञ्रत भ्रमचारी सेवक्टे पुजबार्पाइव प्रवा कि में उनके हेल पर Ole प्राहोपाजी मुद्रे ने और प्राघि उनके हाग का प्रसाद पाया यह जिसे थी, प्रहुपाजी यह सा यह स्थाना का श हैं, तो प्राहर पर राघिय को सेवक था, पुझे ऑद कृष्णोंकेशब प्राहजी पुछा पुछा कि प्रभु जी, परुपाजी के गण थे, उनसे प्रश्न पूछा, प्रभु जी हम तो ये रूपानुन वक्ति के संबन्द्रे में कुछ बतलाई है, उन्होंने उत्तर देने से पहले ही उनसे प्रश्न किया, क्या तुम उनकी भाशा में कह रहा हूं? गुरुजी को उनके लिए शिश्य समानों की बाशा में बतला हो गयते हैं क्या तुम किसी ना किसी रूप में जदी संग हुआ है गुरु के साथ में किसी ना किसी रूप में अंतरिक संबंद हुआ है उनका आचार, विचार, बाणी में, चलिक्र में, आचरन में अवशेख दृष्य होगा जदी नहीं हो रहा है विचार कर्मी की बात है गुरु का अंतरिक संपर्थ हुआ या नहीं हुआ पर हम गुरु जी ने तो विशेव पुरा प्रवन्द ही लिख दिया यह दूवश में तो गिर्राज गोबर्दं जी जो है इनके तीन सवरूप है एक सवरूप क्या है गिर्राज गोबर्दं जी साक्षात क्या है वो कृष्ण सवरूप ही है जैसे जब अनुपूर का सब बियाट सामगरी त्यारियों के सामना क्रस्तुग की गई तो कृष्ण नहीं तो गिर्णाजी और कृष्ण क्या उनमें भेद हैं तो कृष्ण नहीं परकट होकर के साक्षा एक विशेश रूप लेकर सब सामगरी खा रहे हैं और कृष्ण बरजवासियों से कहबी रहे हैं देखो तुमारा देवका हिंद्र उसने क्या आज तक आक्षा तरिश्ण से अभिन्य एक गिर्णाजी का सोरूप जिसको प्राइश सुनते रहते हैं वो क्या है वो हरिदास वर्ज है और यह हरिदास वर्ज है उपादी उनको किसने दी है अम्रितम इदा मुदितम श्री रादी का वक्त्र चंद्रा यह जो अम्रित प्रकट हु जी कहरें ना स्थाल जल तल शश्वा भुडूवत चाया चा प्रती पदमानुकारम हंत्र संबर धैंदा त्री जगती निजे गोत्तरम सार्तकम ख्याप रहें में निजे निकट निवासम देही गोवर धन को गिर्राजगुववा धन जी स्थल देते हैं तल देते हैं जल सब ग्रतार सो सेवा करके क्या कर रहे थिजगती निजे गोत्तरम सार्तकम ख्याप रहें दू वर धन कर अपनी इस रिभूमन में यह सब सेवाई करके कर दो तो गेर आजी कौन है एक सोण उनका हरिदास वर्ज है कि इस बात का परिच है शिरूब रगुनाद गोष्वामी जी ने गिर्दाज गोवर्धन की प्राखना करते हुए बहुत अस्थानों पर इसका क्या किया है इसका इंगीत परदान किया है अब उसको तो विस्तार से कहने का समय लेकिन तो हम भी इंगीत में कुछ कह रहे हैं जैसे शिरूब रगुनाद गोवर्धन का आश्रे लेगा तो प्रश्यम करो क्यों गिर्राज गोवर्धन का आश्रे ले वहीमा क्या है रंग दोर्धिन की स्माण त्रिय Verfाण है यह घृराज बोगळन की की गिरी चम्राएं ना दुभाय है यह रधा जी की समांल की लिया है बड़ी निकुंझि बड़ी निहूर निकुंझिक की जु सब हीना आ न हो और दीवन देती है यह सब उर्दीपना कौन देता रादा जी को पृष्ण के साथ जो रादा जी की नीला है उस उर्दीपना कौन देता है नरीता विशाखा इत्या जी तो शीरहुनाद्दास गोस्वामी इंगित में बतला रहे रंगे बूर्गु आसूचा जिनकी गुफा कंद्राओं में श् जिमती राधिका की सब प्रकार की निकुन जी की नीलाओं में जो राधा जी कृष्ण को संतुष्ट करती है उन सब सेवा उन सब नीलाओं में श्री गिर्राज गोवर्दन जी जो है वो राधा जी को उपायन राधा जी को सामगरी देकर कृष्ण सेवा में उनकी सहायता क तो हम गोड zij वैशने दो गिर्राज्जी के चरण तो किस रहोस्थि प्राठना करते हैं ज Clare Noor गिर्राज्जीके रही डास बर्डह करते हैं जिस प्राइश्भ रूप यसी रूप में तो दी इसी रूप में तो होती है ना, किन्तो गुरुजी का स्वरुप तो जैसे जैसे शिश्य का अधिकार बढ़ेगा, वैसे वैसे गुरुजी का स्वरुप परकाशिक होगा, संसार दावा नहीं दिलों का, यह भी गुरु का एक स्वरुप है, महाप्रभोत इर्तन नित्य गीता यह भी गुरु का एक स्वरुप है, और नितुन जैयूनो रतिकेली सिंद्र, यह भी गुरु का स्वरुप है, यही तो है ना, गुरु का स्वरुप, शिश्य का अधिकार बढ़ रहा है, गुरु का स्वरुप, परकाशिक हो रहा है, और भी एक स्वरुप है, जिसको शिर गुनातास गुस्वामी दी कहरे ताम्बूल अर्पनपाल, मर्दर फैउनान और इसारा दी